इंटरनाशनल वाच्चेस कलेक्शन बाइ मिनिट्स तू स्टायल माटिन दिलब्रिज अजमीर निलास युनिसेक सलोन अन अकाडमी अपोजेट बदर विद्याले वेशाली नगर अजमीर इसके बावजूद वाहनचोरी के मामलों में कमी नहीं आ रही है इसे देखते हुए अब सरकार ने इस गटनाओ को रोकने के लिए नई कोश्चे की है सरकार एक ऐसी टेक्नलोजी को लेकर आई है जिसके द्वारा वाहनचोरी की गटनाओ पर लगाम लगाया जा सकेगा कि इंतरसरकार ने गाड़ियों की सुरक्षा बढ़ाने के लिए मोटर वाहन और उनके कलपुर्जों पर माइक्रोडॉट आइडेंटिफायर यानी पहचांचिन लगाने को लेकर अधितूशना जारी की है सड़क परिवहन और राजमार्ग मंतराले ने सुवार को कहा कि माइक्रोडॉट से वाहनों की सुरक्षा बढ़ेगी इस से सम्मंदित मसौधा इस साल जुलाई में ही जारी किया गया था सौधे पर मिले सुझावो और आपतियों पर गौर करने के बाद सरकार ने अधिसूशना जारी की है तो चलिए हम आपको बता दें कि आखिर ये माइक्रोडॉट्स हैं क्या दरसल इन माइक्रोडॉट्स का इस्तमाल वाहनों पर किया जाएगा दिखाई नद देने वाली हैं माइक्रोडॉट्स अब वाहनों और उनके पुर्जों पर लगाए जाएगे जिससे चोरी रोकने के साथ ही नकली कर पुर्जों की भी पहचान की जा सकेगी इस टेक्नोलोजी के तहट यूनीक नंबर और वीकल आइडेंटिफिकेशन नंबर वाले लेजर बेस्ट हजारो छोटे-छोटे माइक्रोडॉट्स को कार की पूरी बॉडी और साथ ही साथ इंजन पर भी छिडगा जाएगा ये माइक्रोडॉट्स और चिपकने वाले परदाथ वहानों पर स्थाई रूप से मौझूद रहेंगे इन्हें अटाया भी नहीं जा सकता है इन माइक्रोडॉट्स का साइज 0.5 mm होगा इन डॉट्स को अल्ट्रा वाडर लाइट के जरिए दीखा जा सकता है ये तकनीक कुछ देशों में पहले से ही वहान चोरी गटनाओं को रोकने के लिए उप्योग की जा रही है इस टेकनलोजी के जरिए चोरी हुए वहान और उनके मालिकों के बारे में चुठकियों में पता लगाया जा सकता है यहां तक की कार के ज़िए पुर्जे पुर्जे पे लग कर दिये जाएं तो भी कार की डिटेल पता लगाई जा सकती है देश की Automobile Technical Standard का आंकलन करने वाली संस्ता CMVR TCS ने भी इसके टेकनलोजी के स्टेंडर्स को लेकर बैठा की ती जिसमें इसे मंजूरी दे दी गई है मंत्राले ने कहा कि अधिसूचना के मताबिक वहानों और उनके पुर्जो, Components, Assemblies और सब Assemblies पर Microdots लगाने वाली कंपनियों को Automotive Industry Standard 155 का पालन करना होगा सरकार ने इस टेकनलोजी की कीमतों को भी मंजूरी दे दी है सूत्रों के नुसार ये भी बात सामने आई है कि वर्तमान कीमत 1000 रुपे रखी गई है पर जैसे जैसे टेकनलोजी का उप्योग बढ़ेगा इन कीमतों में भी कमी लाई जाएगी प्राप जानकरी के मताबिक 4 पहिया वानों जैसे कार, ट्रक, बसों के लिए 10,000 माइकर डॉट्स की आवशकता रहेगी जबकि 2 पहिया वानों के लिए सिर्फ 5,000 डॉट्स की जरूरत होगी इनकी लाइफ सैकल भी 15 साल तक रहेगी यानि एक बार इनको लगवाने के बार 15 साल तक आपको चिंता करने के आफशकता नहीं